झारखंड में JPSC यानी झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के अध्यक्ष का पद 22 अगस्त से खाली पड़ा है। अध्यक्ष के पद का खाली रहने के कारण कई रिजल्ट जो है पेंडिंग है। सबसे ज़्यादा जो डिमांड छात्र कर रहे हैं कि जल्द से जल्द JPSC के नए अध्यक्ष की नियुक्ति की जाए, वो JPSC सिविल सर्विसेज की के जो स्टूडेंट हैं वो हैं, क्योंकि मेंस परीक्षा हो चुका है और उसका रिजल्ट आना है और रिजल्ट आने से पहले ही जो JPSC की अध्यक्ष थी, तत्कालीन अध्यक्ष रोज़ नीलिमा केरकेट्टा, वो रिटायर हो गई और उसके बाद से ही पद जो है खाली है। इस वक्त हमारे साथ कई स्टूडेंट हैं जो JPSC के अलग अलग परीक्षा में शामिल हुए हैं और इंतज़ार कर रहे हैं कि इनका रिजल्ट कब आएगा। अब जबकि ये माना जा रहा है कि कल जब झारखंड कैबिनेट की बैठक होनी है और ये आखिरी कैबिनेट माना जा रहा है, उसके बाद हो सकता है कि चुनाव की घोषणा कभी भी हो सकती है, लेकिन किसी को नहीं पता कि कब चुनाव की घोषणा होगी। लेकिन छात्र चाहते हैं कि कम से कम इस कैबिनेट में JPSC के अध्यक्ष की नियुक्ति का प्रस्ताव जो है वो आ जाए। क्या दिक्कत हो रहा है अध्यक्ष नहीं हो जाने से?
सर, अध्यक्ष नहीं होने से JPSC की जो तमाम परीक्षाएँ हैं, जैसे सिविल सर्विसेज एलेवेंथ हो गए, सीडीपीओ हो गया, एफएसओ हो गया, या रांची यूनिवर्सिटी का असिस्टेंट प्रोफेसर हो गया, जुडिशियरी मेंस का एग्ज़ाम है, इस पर कोर्ट भी संज्ञान लिए हुए है, ये सभी परीक्षाएँ अध्यक्ष नहीं होने के कारण बाधित है।
हम्म। हम्म।
और हम लोग ऐसा उम्मीद नहीं किए थे कि इतने दिनों तक अध्यक्ष का पद खाली रहेगा और सरकार की तरफ से इतनी निराशा हाथ लगेगी हम लोगों को।
हम्म।
अगर यदि अभी भी अध्यक्ष का पद कल के कैबिनेट में प्रस्तावित होता है और पास किया जाता है तो निश्चित तौर पर ये सारी प्रक्रियाएं पूरी कर ली जाएगी, क्योंकि JPSC कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, वो एमसीसी में भी रिजल्ट अपना जारी कर सकती है और सरकार इस पर तत्परता दिखाए। और हमें आशा है सरकार से और पूर्ण विश्वास है कि कल के कैबिनेट में हम लोगों को जो निराशा अभी तक हाथ लगी है वो आशा की किरण हमको देखने को कल मिलेगी।
हम्म।
सरकार की तरफ से हमेशा ऐसा कहा जाता है कि हमारी सरकार जो है महसूस करती है, सुनती है, समझती है और एहसास भी करती है लोगों के दर्द के बारे में।
हम्म।
तो हमें सरकार से अपेक्षा है कि हम लोगों के दर्द को सुने, समझें और एहसास भी करें, ऐसा हम कामना करते हैं सरकार से। और सरकार से ही मेरी गुजारिश है कि जल्द से जल्द JPSC का चेयरमैन को नियुक्त किया जाए, ताकि हम लोग की जो प्रक्रियाएं हैं वो जल्द से जल्द पूरा किया जाए।
हम्म। तो इससे पहले भी आप लोग कई लोगों के पास गए, चाहे मंत्री हो, नेता हो, उन लोगों के पास गुहार लगाए, क्या कारण पता चल पा रहा है, क्यों नहीं कोई अध्यक्ष बन पा रहा है, क्या कोई योग्य व्यक्ति नहीं मिल पा रहा?
देखिए, कोई ठोस कारण कहीं से कुछ मिला नहीं हम लोगों को अभी तक।
हम्म।
सभी मंत्री महोदय से लगभग मिले हैं, सीएम हाउस लगभग सात से आठ बार हम हम भी जा चुके हैं, ओएसडी महोदय से मिले हैं, लेकिन कोई ठोस जवाब नहीं मिल रहा है।
हम्म। हम्म।
दूसरी चीज़ें हैं, जो चेयरमैन की नियुक्ति है वो कार्मिक विभाग से की जाती है और कार्मिक विभाग जो है मुख्यमंत्री के कर कमलों में आता है।
हम्म। हम्म।
मुख्यमंत्री जब चाहे, आज चाहें तो अभी भी चेयरमैन की नियुक्ति हो सकती है, विदाउट कैबिनेट भी हो सकता है, कैबिनेट का भी अप्रूवल बाद में लिया जा सकता है, इसमें कोई कैबिनेट की भी आवश्यकता नहीं।
हम्म।
लेकिन सर, मुख्यमंत्री के मंशा क्या है, मुख्यमंत्री क्यों नहीं कर रहे हैं, ये तो हमें नहीं पता, लेकिन मुख्यमंत्री सर से हमको ऐसी उम्मीद नहीं थी और हम लोग उनको ऐसा उम्मीद करके लाए थे कि सत्ता में लाए थे कि हम लोगों का दर्द भी सुनेंगे और एहसास भी करेंगे कि क्या स्टूडेंट किस तरीके से मर रहा है। अभी हाल ही फ़िलहाल में दशहरा का त्यौहार जो है ख़त्म हुआ है।
हम्म।
उस त्यौहार में हम लोग न कहीं जा पाए, न कहीं घूम पाए, एकदम बिल्कुल एकदम जैसे लग रहा है कि हम लोगों को किसी तरीके से मौत के घाट में उतारा जा रहा है और हम लोग मरने के लिए भी तैयार हैं।
खुश नहीं हो पाए। हम्म।
अगर कहीं से भी कोई ऐसा कह दे, यदि कोई व्यक्ति ऑथराइज्ड व्यक्ति कि आप लोग मर जाइए, चेयरमैन की नियुक्ति हो जाएगी, तो हम लोग उसके लिए भी तैयार हैं। इस स्तर से हम लोग जी रहे हैं सर।
हाँ, तो बिल्कुल देखिए जो स्टूडेंट हैं खास करके वो पूरी तरह से हताश हैं, क्योंकि इन्होंने जिस तरह से बताया सिविल सर्विसेज, सीडीपीओ, इसके अलावा और कई परीक्षाएं, छः सात ऐसी परीक्षाएं हैं जिसका परिणाम आना बाकी है और अध्यक्ष नहीं होने के कारण ये पेंडिंग है। और अध्यक्ष नहीं होने के कारण पद अध्यक्ष का तो खाली है, लेकिन लगातार JPSC के नाम से इन दिनों फ्रॉड कॉल भी लोगों के पास आ रहा है और कहा जा रहा है कि आप पैसे दीजिए आपको पास कर दिया जाएगा। आपको भी फ़ोन आए थे?
जी सर, हमें सबसे पहले हमें ही फ़ोन आया था और इस पर मुख्यमंत्री संज्ञान भी, मुख्यमंत्री महोदय संज्ञान भी लिए थे, लेकिन उसका कोई ठोस जवाब अभी तक मेरे पास नहीं आया है कि वो एफआईआर पर क्या प्रोग्रेस हुआ, किसे पकड़ा गया है।
हाँ। मतलब आपसे कोई पूछताछ नहीं हुई अभी तक?
कोई कोई पूछताछ अभी तक नहीं हुई है सर। तो दोबारा नहीं कोई थाना से फ़ोन आया हमको।
हम्म।
और जहाँ तक फ़ोन कॉल की बात है तो लगभग टेलीग्राम ग्रुप है जो मेंस लिखे हैं एफएसओ के, लगभग उसमें से साढ़े चार सौ मेंबर को फ़ोन आ चुका है अभी तक।
हाँ। हाँ। साढ़े चार सौ छात्रों को फ़ोन आ गया, फिर भी पुलिस अब तक कुछ नहीं कर रही है।
जी सर।
उसमें से कितने लोगों ने कंप्लेन दर्ज कराया?
उसमें कंप्लेन तीन का मुझे मालूम है।
हाँ।
एक हजारीबाग की लड़की है, वो उनके द्वारा कंप्लेन किया गया था। एक तो मैं खुद हूँ और एक जमशेदपुर से शायद कोई एक कंप्लेन दर्ज हुआ था।
हम्म। हाँ।
इस पर हमारे जो नेतृत्व करता है JPSC को लेकर जो आवाज़ उठाते हैं सत्यनारायण शुक्ला जी, इसको लेकर के डीजीपी महोदय को भी अवगत करा चुके हैं, तब भी इस पर कोई डीजीपी महोदय का कोई खास रिप्लाई तो नहीं आया उनके माध्यम से।
हाँ। हाँ। क्या बोले डीजीपी? हाँ।
वो बोले कि ठीक है, इसको हम संज्ञान में लेते हैं, लेकिन अभी भी आज करंट का सिचुएशन बता रहे हैं, आज भी दो लोगों का कॉल आया है ग्रुप में, मेरे पास ऑडियो पड़ा हुआ है।
हम्म। मेरे पास भी हर दिन स्टूडेंट फ़ोन करते हैं, रिकॉर्डिंग भेजते हैं कि फ़ोन कॉल आ रहा है। हालांकि वो कहते हैं कि गोपनीयता थोड़ा बरतने के लिए। कई लोग हैं कि कंप्लेन भी नहीं करने जाते हैं, लेकिन एक ही कंप्लेन जो आपने कराया उसी पर अगर जांच होती तो मुझे लगता है कि हो सकता था खुलासा।
हाँ देखिए, जो कॉल्स आ रहे हैं वो लगभग एक ही व्यक्ति के गिरोह के तरफ से आ रहे हैं, क्योंकि
अब तो मैं सुन रहा हूँ कि अकाउंट नंबर भी दिए जा रहे हैं,
हाँ, अकाउंट नंबर भी जो आ रहा है सर, उसमें एचडीएफसी बैंक का रांची ब्रांच का ही अकाउंट नंबर है, उसको हम सर्च करके भी देखें हैं।
तो आराम से इसे ट्रेस किया जा सकता है।
आराम से इसको ट्रेस किया जा सकता है कौन वो लोग हैं। इतना माइन्यूट इन्फॉर्मेशन, इतना माइन्यूट लेवल पर इंफॉर्मेशन कैसे।
हम्म। आपके बारे में क्या क्या बताया गया?
मेरे बारे में मेरा registration number, roll number, date of birth और इवन जो नंबर हम फॉर्म में दिए थे वो नंबर मेरा रिचार्ज नहीं था, वो अल्टरनेट नंबर जो मेरा मम्मी का था उस नंबर पे फ़ोन गया है।
हम्म। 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 हम्म।
जो अल्टरनेट नंबर मैंने फॉर्म में दिया था, एक्स्ट्रा नंबर जो मांगा जाता है, उससे संपर्क किया गया।
हम्म। तो बिल्कुल देखिए, ये पहले स्टूडेंट हैं जिन्हें जो JPSC के नाम पर फ़ोन आ रहा है कि आप पैसे दीजिए, आप आपको पास कर दिया जाएगा, वो यही व्यक्ति हैं और इन्होंने निरसा थाना में निरसा थाना में मामला दर्ज कराया है, लेकिन उस मामले में भी अब तक कुछ नहीं हो पाया।
जी जी।
कम से कम इतना तो तुरंत कर देना चाहिए, JPSC के तरफ से एक नोटिस जारी कर देना चाहिए बाकायदा और बता देना चाहिए कि ये ऑफिशियली कॉल नहीं है। अगर कोई किसी के पास भी इससे संबंधित ऐसे कॉल जा रहे हैं तो वो थाना में जाकर मामला दर्ज कराएं और जो मामला दर्ज कराया जिन स्टूडेंटों ने करवाया है कम से कम उसकी जांच होनी चाहिए। और उससे भी बड़ा सवाल ये और यही कि 22 अगस्त से जो JPSC के अध्यक्ष का पद खाली है वो जल्द से जल्द भरा जाना चाहिए। और कल जैसा कि छात्र मान रहे हैं और तमाम लोग मान रहे हैं कि कल की आखिरी कैबिनेट है, कल 12 बजे दिन से कैबिनेट की बैठक शुरू होनी है और उस कैबिनेट में कम से कम JPSC के अध्यक्ष की नियुक्ति का प्रस्ताव तो ज़रूर आ जाना चाहिए ताकि जो सैकड़ों हज़ारों छात्र हैं उन्हें थोड़ी राहत मिले। शुक्रिया।
The followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.